नमस्कार दोस्तों आपने शिप यानि पानी में तहरते जहास के बारे में भी सुना होगा और आपने हवाई जहास को भी देखा होगा लेकिन क्या आपने सुना है एयर शिप क्या होता है और इसको future of civil aviation industry क्यों कहा जाता है आईए समस्ते हैं हवाई जहास को उड़ने के लिए दो प्रकार के बल्कि आविशक्ता होती है पहला vertical upliftment के लिए और दूसरा horizontal movement के लिए इसी के समानांतर में एयर शिप में भी vertical upliftment के लिए तो hydrogen और helium के tanks का इस्तमाल होता है और horizontal movement के लिए propeller engine का इस्तमाल किया जाता है इसका कहीं भी landing और कहीं भी take off कराने की सुवधा और सौर और उर्जा से संचालित करने की इसकी सुवधा इसको बेहत खास बनाती है डियाएडियो किये के काई aerial delivery research and development establishment इसका अविशकार कर रही है